अणु परिसर में रहने वाले युवक ने रेलवे में ठेका दिलाने के नाम पर दो लोगों से तेरह लाख रुपए की ठगी की, पुलिस ने किया केस दर्ज। उज्जैन के अणु परिसर में रहने वाले एक व्यक्ति के खिलाफ दो लोगों ने फतेहाबाद रेलवे ट्रैक का ठेका दिलाने के नाम पर तेरह लाख रुपए की ठगी का केस दर्ज कराया। खास बात यह कि आरोपी के खिलाफ एक माह पहले भी एक व्यक्ति ने तीन लाख की धोखाधड़ी का केस नीलगंगा थाने में दर्ज कराया था। नीलगंगा टीआई तरुण कुरील ने बताया कि चंद्रशेखर निवासी असलावदा और गिरवत सिंह गौतम निवासी चंद्रशेखर मार्ग नागदा ने थाने में धोखाधड़ी का आवेदन दिया था, जिसमें उल्लेख था कि अर्पित द्विवेदी निवासी अणु परिसर द्वारा फतेहाबाद रेलवे ट्रैक का ठेका दिलाने के नाम पर चंद्रशेखर से सात लाख व गिरव से छह लाख रुपये लिए।
थाना नीलगंगा में एक चार सौ बीसी का अपराध पंजीबद्ध किया है। कुछ लोगों को रेलवे में ठेका दिलाने के नाम पे एक व्यक्ति के द्वारा एक व्यक्ति से छः लाख रुपए और एक व्यक्ति से सात लाख रुपए लिए गए और किसी तरह का उनको ठेका वेका नहीं दिलवाया गया, जिस पर से शिकायतकर्ता द्वारा आवेदन दिया गया था। थाने पर जाँच कर आवेदन पर से चार सौ बीसी का मुकदमा, धोखाधड़ी का मुकदमा कायम किया गया है।